औषधीय पौधों का व्यापक रूप से आयुर्वेदिक चिकित्सकों यानी वैद्यों द्वारा उनके अभ्यास के दौरान विभिन्न रोगों के इलाज के उपयोग में किया जाता रहा है। उन्हीं पौधों में से एक महत्वपूर्ण नाम है तुलसी का, जिसे सभी लोग अपने घरों में सुख, शांति और समृद्धि के लिए लगाते हैं, जिसका वैज्ञानिक नाम या बॉटनिकल नेम Ocimum sanctum है। इसे अंग्रेजी में Holy Basil भी कहते हैं, जो शायद ही कोई ऐसा घर हो जहां पर ना मिले। अगर ऐसा नहीं है और आपके घर में नहीं है तो मेरा निवेदन है आज ही पड़ोसी या किसी नर्सरी से लाएं और इस अद्भुत दिव्य पौधे को घर में ज़रूर लगाएं। दोस्तों, आज हम बात करेंगे हमारी माताओं की, जो सदैव अपने शिशुओं, छोटे शिशुओं की छः महीने से बड़े और पाँच साल से कम वर्ष के, उनकी विभिन्न छोटी मोटी बीमारियों की वजह से चिंताओं में घिरी रहती हैं और बहुत सी माताएं बहनें अवसाद की स्थिति में भी चली जाती हैं, बार-बार डॉक्टर्स के पास भागना। इन छोटी मोटी समस्याओं से हम कैसे निजात पा सकते हैं उसको आज हम देखेंगे। इसे जानने के लिए आप कृपया पूरा वीडियो देखें और अगर आपने इस चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरा निवेदन है आप सब्सक्राइब करें और अन्य दोस्तों को भी फॉरवर्ड करें, जिससे आने, आगे आने वाली वीडियोज़ की भी जानकारी आपको मिलती रहे। तो मैं बात कर रहा था बच्चों में होने वाली सामान्य समस्याओं के बारे में। मुख्य रूप से बच्चों को बार-बार बुखार आना, खांसी होना, छाती में जकड़न, पेट दर्द, भूख ना लगना, कब्ज, कई कई दिनों तक लेटरिन ना होना और लीवर की समस्याएं, ये बहुत आम होती है और सभी घरों में ये देखने को मिलती है। इसके लिए माताएं सिर्फ जो सर्व माता हैं, माता तुलसी, उनके दो तीन पत्तों का रस शहद में मिलाकर दो-दो घंटे के अंतराल पर अपने बच्चों को चटाएं, शिशुओं को चटाएं। इससे इस प्रकार की सारी बीमारियां या तो दूर रहेंगी या बच्चों को हुई हैं तो उनसे निजात मिलेगा। जो दूसरी मुख्य समस्या है बच्चों के दांत दर्द की, बच्चों के दांत दर्द दूर करने के लिए तुलसी के चार पांच पत्तों और काली मिर्च एक दो काली मिर्च लेकर इसे चबाने के लिए दे सकते हैं, यह बहुत अच्छा लाभ करता है। बच्चों में जो तीसरी समस्या है वो बार-बार उल्टी का होना, उसकी वजह से खाना, दूध आदि नहीं ले पाते हैं बच्चे। इसमें तुलसी के दो पत्तों का रस और एकमात्र चुटकी भर इलायची का पाउडर और शहद को मिलाकर थोड़ी थोड़ी देर पर चटाने से उल्टी रुक जाती है। चौथी जो समस्या है, मुख्य समस्या है बच्चों में कान दर्द की। विभिन्न वैज्ञानिक शोधों में तुलसी के एंटी एनाल्जेसिक इफेक्ट यानी दर्द को दूर करने वाले एंटीवायरल और एंटीबैक्टीरियल इफेक्ट प्रूफ हो गए हैं। तो तुलसी के पत्तों का रस थोड़ा गुनगुना करके उसकी दो दो बूंद कान में डालने पर कान दर्द में अवश्य आराम मिलता है। इस उपयोग को सभी माताएं कर सकती हैं। पांचवी जो मुख्य समस्या होती है वो होती है दस्त की, बार-बार बच्चों को दस्त लगना। इसमें बार-बार डॉक्टर के पास जाने के बजाय तुलसी के दो पत्तों का रस और चुटकी भर जायफल का चूर्ण पाउडर और शहद मिलाकर चटाने से दस्त रुक जाता है। इसको आप दो तीन घंटे के अंतराल पर तीन चार बार बच्चों को दिन में देते रहें। ये सभी सामान्य समस्याएं हैं जो बच्चे जिससे पीड़ित होते हैं और सभी घरों में ये चिंता का विषय होता है। लेकिन महत्वपूर्ण बात यह है कि अगर कोई गंभीर समस्या होती है या बच्चा इन उपायों से नहीं लाभ प्राप्त करता है तो आपको किसी कुशल चिकित्सक से नज़दीकी मेडिकल सेंटर में किसी आयुर्वेदिक चिकित्सक या एलोपैथिक चिकित्सक से या जहाँ भी आपकी इच्छा हो वहाँ पे आप संपर्क करें, चिकित्सीय सलाह लें, ये बहुत ज़रूरी है। ये जो उपाय बताए जा रहे हैं ये सिर्फ इंडिकेटिव हैं। वैसे चिकित्सा दोष दूष से बच्चे के प्रकृति आदि को सब ध्यान में रख के किया जाता है। तो इसीलिए आपसे निवेदन है कि आप किसी भी प्रकार के चिकित्सीय सलाह के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर व्हाट्सएप कर सकते हैं या ईमेल आईडी पर मेल कर सकते हैं। मुझसे जितना संभव होगा जो भी सलाह मैं दे सकता हूँ उसको देने का प्रयास करूँगा। अब आपसे अगली वीडियो में मिलेंगे और इसी तरह की जानकारियाँ आपसे साझा करते रहेंगे। अदा आपसे अनुरोध है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।